आदिन दाना विर्मनी सिखा पदंस्माद यानी दमपत गाथा गथा नमबर 64 या 64 ये सावित्ती की जैतुना राम की उदाई थेर की गाथा है उदाई थेर या उदाई स्थिवर या उदाई भिको भगवान बुद्ध के समीपेबर रहता था पास में रहता था और अधिकतर उनके साथ में चारी का करते समय आता जाता था एक वार जहां सारे के सारे भिको बैटे हैं जो उनके आसन लगे हुए थे बहां वो बैटे हुए थे तो कुछ जो नई भिको हैं उन्होंने ये सोच कर कि ये जो उदाई थेर हैं ये भगवान के पास रहते हैं तो अवस्था ही बहुत जादा जानकर होंगे कुछ उनसे गहरे प्रसन कुछ गून प्रसन जो मन के और जो मस्तिस के और सरीर के यानि रूप के और नाम के होते हैं चित्त के होते हैं माइंड के होते हैं वो उनसे पुछ डाले उदाई थेर इतने पारंगत नहीं थे, वो सिर्फ साथ-साथ घूमते थे, पढ़ते कुछ नहीं थे, समझते कुछ नहीं थे तो वो उन प्रशनों का जवाब नहीं दे पाए तो इसकी चर्चा चली के उदाई थेर इतने साथ रहते हैं और ये बात नहीं बता पाए ये बात गूमते गूमते भगवान बुद्ध के संग्यान में आई तब भगवान बुद्ध ने ये गाथा कही, गाथा कथा नंबर 64 याव जीवंपी चे बालो पंडितं पै रूप सती नैसो धम्मं विजानाती दब्बी सूप रसं यथा याव जीवंपी चे बालो याव जीवंपी याव माने होता है जब तक और जीव माने जीव और अंपी माने भी यानि जब तक जीव रहेगा जब जीवन परियंद चे बालो, यदी बालो यानि मुर्ख अगर जीवन भर भी क्या करेगा? पंडितंग पै रूपा सती पंडितंग यानि पंडित को, जानकार को, भिक्कू को पीले रंग वाले को, भगवा को या जो भगवा कलर के भिक्कू है या भिक्कू संगय है उनके साथ पै रूपा सती पै रूपा सती का मतलब है संगती करेगा, साथ रहेगा यानि उनके साथ चलेगा तो कोई अगर जो मुर्ख है अगर वो कुरे जीवन भर भी किसी भिक्कु के, किसी जानकार के, किसी ज्यानी के साथ रहेगा, तो भी, क्या होगा, ने सो धमंग विजानाती, ने माने नहीं, सो माने वै, धमंग माने धमको और विजानाती माने जानता है, यानि के वै धमको नहीं जानता है, कैसे नहीं जानता है, दब्बी सूप रसंग यथा, दब्बी जो बोलते हैं वो बोलते हैं चम्चे को चम्चा युग तो आपने अच्छी तरह से देखा होगा मानने वर कासी राम जी का अभी जिकर करते हैं उसका दब्बी माने कर्ची या चम्चा या लेडल सूप रसंग का मतलब है सूप माने होता है कड़ी यानि रेसा जो होता है रस जो होता है उसको सूप बोलते हैं और रसंग का मतलब है उसका स्वाद लेना रस का मतलब रस भी होता है और रसंग माने उसका स्वाद लेना भी है दब्बी सूप रसंग यथा यानि कि जैसे जो चमचा है वो जो कडाई बेपकता है सूप पकता है उसका स्वाद नहीं ले पाता है वैसे ही अगर कोई मोर्क किसी ग्यानी के साथ जीवन भर भी रहे तो भी वो ग्यान को नहीं सीख पाता है ऐसा उन्होंने कहा जो चम्चायुक की बात है आपने चम्चायुक किताब पड़ी होगी मानने वर कासी राम जी की है मानने वर का मतल़ है कि वर माने स्रेष्ट होता है पाली के अंदर और मानने वाने मानता यानि कि जो समाज ने उनको सबसे अच्छे की मानता दिया उसको मानने वर बोलते हैं कोई वक्ती किसी कहता है आईए मानने वर उसका मलब है कि वो उसको मानता है सबसे अच्छा तो मानने वर काशी राम जी ने जो जीवन भर मेनत की तो उन्होंने ये देखा कि बहुत सारे लोग जीवन भर किसी ग्यानी के खास्त और से उनका संदर्वता वो था कि जो पॉलिटिकल पावर में जो लोग हैं, जिसे को ग्यानी है या नहीं, मगर पॉलिटिकल पावर में जो लोग हैं, उनके साथ में कुछ लोग लग जाते हैं और वो जीवन भर लगे रहते हैं या तो उनकी गाड़ी चलाएंगे या उनके जूते साफ करेंगे या उनके कपड़े साफ करेंगे या उनके बच्चों की ठट्टियां साफ करेंगे या उनके घर पर सब्जियां लेके आएंगे या उनकी कुछियां साफ करेंगे या मेज स और वो पूरी जीवन भर चम्चे ही रह जाते हैं ठीक ऐसे जैसे चम्चा पूरी जिंदगी भर जो कड़ाई है जो भगोना है या जो बतन है उसमें खाना बनाता रहता है मगर खुद नहीं चक पाता खुद नहीं खा पाता यह बहुत सरल सा धमपद है और यह कमाल की बात है कि आप देखिए कि उस समय से लेके आज तक सारी बात हैं ऐसी की ऐसी बिलकुल सुद्ध प्योर वहवारिक जीवन में समझ में आती हैं यही बुद्ध की खाचत है कि बुद्ध ने बहुत चोटे चोटे एक्जामपल लिए और वो आज भी उन एक्जामपल में और उन बा चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भीजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है आपको छूट है यह सभी पेजबुक पे अपने पेज़ पे अपने टूटर पे या अपने हंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं, आप यूटूब पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं, इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी प्रवाद नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्हीं की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ वितना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पू सरेन गच्छामू संगं सरेन गच्छामू संगं सरेन गच्छामू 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 आएधियों पी संग शरों गिच्छामी। ततियं पी धम्मं सर्णं कच्छामी ततियं पी धम्मं सर्णं कच्छामी ततियं पी संदं सर्णं कच्छामी साधों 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 कामे समिछ चरविर्मनी सिखाप धिंग स्माधियामी कामे समिछ चरविर्मनी सिखाप धिंग स्माधियामी कामे समिछ चरविर्मनी सिखाप धिंग स्माधियामी कामे समिछ चरविर्मनी सिखाप धिंग स्माधियामी